दोस्तों, अगर आपने गलती से whatsapp के new privacy and policy को एक्सेप्ट कर लिया है, एग्री कर लिया है, अब आप सोचते हैं कि कैसे हम उसे डिसएग्री करें, या फिर बहुत से लोगों ने whatsapp के new privacy and policy को नोट नाउ किया है, उनके मन में भी अभी भी सवाल है कि शायद 8 फरवरी तक हमारा अकाउंट डिलीट हो जाएगा। तो आज की इस वीडियो में पूरा डिटेल देने वाला हूं, क्योंकि whatsapp ने ट्वीट करके आपके लिए बहुत ही बड़ा इन्फॉर्मेशन, बहुत ही बड़ी जानकारी दी है। देख सकते हैं मैं हूँ अभी whatsapp के ट्विटर पे, तो इसी ट्वीट को पढ़ के बताऊंगा आपके सभी सवालों का जवाब भी इसी में है कि आखिर कैसे डिसएग्री करे whatsapp के new privacy and policy को, या फिर 8 फरवरी तक हमारा whatsapp डिलीट होगा या फिर नहीं। सभी जानकारी इसमें दिया गया है, तो चलिए जान लेते हैं। बात करें सबसे पहले दोस्तों, तो यहाँ पे whatsapp ने यहाँ पे अपने ऑफिशियल whatsapp के ट्विटर हैंडल पे रोज एक एक ट्वीट कर रहा है। यहाँ पे आपको बता रहा है कि आपको डरने की जरूरत बिल्कुल भी नहीं है। यहाँ पे whatsapp रोज अपने ट्विटर से ट्वीट करके सभी ग्राहकों को यहाँ पे इंफॉर्मेशन दे रहा है कि आपको डरने की ज़रूरत नहीं है, आपका कोई भी पर्सनल डाटा लीक नहीं किया जाएगा, ना ही पहले किया गया था। यहाँ पे देख सकते हैं 16 जनवरी को यहाँ पे लेटेस्ट ट्वीट आया है whatsapp की तरफ से। यहाँ पे इन्होंने कहा है, thank you to everyone who reach out, we are still working to counter any by communicating directly with WhatsApp user, no one will have their account suspended और डिलीटेड ऑन 8 फरवरी। यानी किसी का भी अकाउंट अब 8 फरवरी तक डिलीटेड नहीं होगा। बहुत ही बड़ा भ्रम फैलाया जा रहा है, लेकिन पहले whatsapp ने कहा था कि 8 फरवरी तक नहीं कीजिएगा अगर इसे एक्सेप्ट तो डिलीट हो जाएगा, लेकिन अब इसने खुद कहा है कि अब किसी का भी 8 फरवरी तक अगर एक्सेप्ट करते हैं या फिर रिजेक्ट करते हैं तो भी डिलीट नहीं होगा। ऐसा इसलिए क्योंकि अभी बहुत सारे भ्रम फैल रहे हैं इसके खिलाफ कि whatsapp आपके डाटा को शेयर करेगा, इसीलिए whatsapp 8 फरवरी तक अभी आपके अकाउंट को डिलीट नहीं करेगा। इसका एक्सटेंड डेट बढ़ा दिया है, पे देख सकते हैं। And we will moving back our business plans until after May, यानी यानी मई के बाद ही कुछ update आपको देगा कि आपको ज़रूरी एक्सेप्ट करना है या फिर नहीं। यहाँ पे देख सकते हैं ब्लॉग का लिंक भी दिया है, तो यहाँ पे मैं क्लिक करके आपको इसे पढ़ के सुना देता हूँ। यहाँ पे इसने साफ-साफ लिखा है, हम अपने यूजर को नए update स्वीकार करने के लिए थोड़ा और समय दे रहे हैं। यहाँ पे देखिए खुद whatsapp ने कहा है, क्योंकि बहुत से लोगों के मन में अभी भी भ्रम फैला हुआ है कि हमारे पर्सनल फोटोज़ वीडियो को whatsapp शेयर करेगा। ऐसा नहीं होता है, कभी whatsapp आपके पर्सनल फोटोज़ वीडियो चैट को शेयर नहीं करेगा। यहाँ पे देख सकते हैं साफ-साफ इसने लिखा है कि हमें कई लोगों से फीडबैक मिला है कि हमारी प्राइवेसी policy की update पूरी तरीके से स्पष्ट और समझने में आसान नहीं है, असल में बहुत गलत जानकारी फैला रही है। इसलिए हम चाहते हैं कि आप हमारे काम करने का तरीका समझें और साथ ही उसूलों और फैक्ट्स भी जानें। उसके बाद दूसरे पैरा में whatsapp ने साफ-साफ कहा है कि whatsapp इस उद्देश्य को ध्यान में रखकर बनाया गया है कि आप अपने दोस्तों और परिजनों के साथ कुछ भी शेयर करते हैं वह आप लोगों के बीच ही रहे, इसलिए आप पर्सनल बातचीत एंड टू एंड इंक्रिप्शन से हमारी सुरक्षित है।
ताकि whatsapp और फेसबुक दोनों ही आपके प्राइवेसी मैसेज न देख सके। यानी यहाँ पे साफ-साफ कहा गया, बहुत सारे भ्रम फैलाया जा रहा है कि whatsapp आपके फ़ोटोज़ वीडियोज़ को भी देखेगा, लेकिन ऐसा बिल्कुल भी नहीं है और ऐसा हो भी नहीं सकता कि whatsapp आपके फ़ोटो को देखे। तो यहाँ पे इसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, यहाँ पे आप आके इसके बारे में पूरा पढ़ सकते हैं, क्योंकि whatsapp ने साफ-साफ इसके बारे में बताया है। यानी कुछ भी ऐसा आपका नहीं whatsapp लेने वाला है, कोई भी वीडियोस फोटोज़ कुछ भी कीजिए, चैट कीजिए। तो अगर आपने गलती से एक्सेप्ट भी कर दिया है तो टेंशन मत लीजिए। आज बहुत सारे सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म है, सब आपके कॉन्टैक्ट का इन्फॉर्मेशन लेते हैं कि कॉन्टैक्ट का परमिशन लेते हैं, गैलरी का परमिशन लेते हैं, लेकिन ऐसा नहीं होता कि जैसे मान लीजिए अगर आप टेलीग्राम ही चलाते हैं तो वहाँ पे भी आपको परमिशन देने होते हैं कॉन्टैक्ट का, और भी सारे इन्फॉर्मेशन देने होते हैं, गैलरी का परमिशन देना होता है। लेकिन ऐसा नहीं है कि वो लोग आपके गैलरी का किसी और को दिखाएं या खुद देखे, आपके चैट्स देखे, ऐसा बिल्कुल नहीं होगा। whatsapp ने भी यही बताया है कि ऐसा कुछ भी नहीं होगा, हम आपके चैट्स को पहले भी नहीं देखते थे, अब भी नहीं देखेंगे। दूसरों को बहकावे में मत आइए। यहाँ पे इसका लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप आके खुद इसे अच्छे से पढ़िए, आपको सारा चीज़ आसानी से समझ में आ जाएगा। तो अभी के लिए इतना ही दोस्तों। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। कोई भी डाउट कमेंट है तो कमेंट कीजिएगा, उसका रिप्लाई, उसका रिप्लाई मैं जरूर दूंगा। अभी के लिए इतना ही। Thank you for watching.